हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel 365 की है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ नंबर्स लिखे हुए लाइक 55 है और 7 है। यहाँ पर इसका एडिशन होकर आया हुआ है। ऊपर आपको रिजल्ट दिखाई पड़ रहा होगा, सम का फॉर्मूला लगा करके हमने इसे ऐड कर दिया है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम हमारे साथ ये है कि यहाँ पर जो हमने फॉर्मूला लगाया है, यहाँ पर जाने पे फॉर्मूला डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। लेकिन क्या कोई ऐसा भी फॉर्मूला है जिसकी मदद से हम ये पता कर सकें कि ये फॉर्मूला है या नहीं है? तो जी हाँ, बिल्कुल है। यहाँ पर कर्सर को रखता हूँ और यहाँ पर आकर के इज इक्वल टू का निशान लगाता हूँ, क्योंकि हम यहाँ एक फार्मूला यूज़ करने करने वाले हैं जिसकी मदद से हम ये पता करेंगे कि ये फार्मूला एक्चुअली में है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं इज़, और यहाँ पे एफ जैसे ही टाइप करता हूँ तो ISFORMULA आपको दिखाई पड़ जाता है। क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद इसको सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज है ही है, एंटर प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर आपको रिजल्ट मिलेगा ट्रू का। चलिए इसको ड्रैग करवा लेते हैं नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ आप जैसे ही इसको ड्रैग करवाएंगे, ये देखिए यहाँ पर मैं ड्रैग करवा के आपको दिखाता हूँ। ये फिल पे क्लिक किया और फिर इसको ड्रैग करवा लिया इस तरीके से। तो आप जैसे ही इसको ड्रैग करवाएंगे, एक मिनट, ये हो गया ये, तो यहाँ पे देखेंगे फॉल्स आ रहा है। तो कारण क्या है यहाँ फॉल्स आने का कि यहाँ पर तो हमने फॉर्मूला यूज़ किया है, ऊपर देख सकते हैं ऊपर सम का फॉर्मूला लगा हुआ है, यहाँ पर कोई फॉर्मूला नहीं लगा हुआ है, ये तो केवल ऐसे ही मैनुअली टाइप कर दिया गया है टेन, ठीक है। तो जब भी आप फॉर्मूला लगाएंगे तो ये फॉर्मूला जो है आपको बताएगा कि ये एक्चुअल में फॉर्मूला है या नहीं है। चलिए यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे फाइव लिखता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव, और इन दोनों को ऐड करना है तो इक्वल्स टू लगा करके यहाँ पे फाइव को सेलेक्ट करते हैं, प्लस का निशान लगाते हैं, फिर फाइव को सेलेक्ट करते हैं और प्रेस कर देते हैं एंटर, ठीक है। और अब इसी फॉर्मूले को यहाँ से ड्रैग करवा देते हैं, तो ये करवा लिया हमने ड्रैग कुछ इस तरीके से। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी ट्रू का रिजल्ट आ रहा है। तो आई होप कि बात समझ में आ रही होगी कि ये कैसे किया मैंने। जैसे जब भी ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो इससे आपको ये पता चलेगा कि एक्चुअल में आपने डेस्टिनेशन पॉइंट पर फॉर्मूला यूज़ किया है या नहीं किया है। तो इस फॉर्मूले की मदद से आसानी के साथ आप पता कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। Thank you for watching this video.